पर एक क्वेश्चन और हो सकता है। मान लो सेकंड क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिखता हूँ। S O H O H double bond O double bond O फिर दूसरा लिखता हूँ S double bond O double bond O C F three C F three और थर्ड लिखता हूँ S C H three C H three double bond O double bond O. इसमें वो दोनों बॉन्ड एंगल पूछ सकता है, ये वाला बॉन्ड एंगल भी पूछ सकता है। मैं इसको लिख दे रहा हूँ थीटा वन, इसको लिख दे रहा हूँ थीटा टू, इसको लिख दे रहा हूँ थीटा थ्री, और ये वाला भी पूछा जा सकता है। इसको मैं लिख देता हूँ फाइव वन, इसको लिख देता हूँ फाइव टू और इसको लिख देता हूँ फाइव थ्री। तो चलो बैंड्स रूल लगाते हैं। बैंड्स रूल किसमें लग सकता है? O S O, O S O, O S O, central atom sulphur, surrounding atom oxygen, bond order two, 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 मतलब बैंड्स रूल मैं यहाँ लगा सकता हूँ। ठीक है, ऊपर नहीं देखना, ऊपर तो डिफरेंट है, मुझे तो इससे लिखना है, इसी से मैं फाइव का five, five one, five two, five three का ऑर्डर निकाल दूंगा। तो पहले theta one, theta two, theta three का ऑर्डर निकालते हैं। तो सबसे पहले इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लिखो। ओ एच की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी थी? Three point five, C F three की कितनी होती है? थ्री पॉइंट वन, और सी एच थ्री की कितनी है? टू पॉइंट सिक्स। फिर वही रूल लगाना है, इधर भी three point five, three point one, two point six. सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी है? ओ एच ग्रुप जो है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। तो ये दोनों ओ एच ग्रुप क्या करेंगे, सल्फर का जो हाइब्रिडाइजेशन है, सल्फर का जो हाइब्रिडाइजेशन है, यहाँ पर one two three four S P three आ रहा है, सब जगह एस पी थ्री सल्फर का हाइब्रिडाइजेशन है, जिसमें कि percentage P character seventy five percent है। तो दोनों O H maximum percentage P character को अपनी तरफ खींच लेंगे यहाँ, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है। तो ये दोनों सबसे ज़्यादा परसेंटेज पी करेक्टर यहाँ, यहाँ चारों हाइब्रिड ऑर्बिटल से मैक्सिमम अपनी तरफ खींचेंगे। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज पी करेक्टर ये खींचेंगे। ठीक, तो अगर परसेंट, फिर उसके बाद कौन खींचेंगे? थ्री पॉइंट वन वाले। तो यहाँ मैं यहाँ चार एरो बनाए तो यहाँ तीन एरो, फिर उसके बाद सबसे कम कौन खींचेंगे? ये। तो अगर ये दोनों सबसे ज़्यादा परसेंटेज पी करेक्टर अपनी तरफ खींच लेंगे तो यहाँ परसेंटेज पी करेक्टर सबसे कम हो जाएगा, मतलब यहाँ परसेंटेज एस करेक्टर सबसे ज़्यादा बढ़ जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ बढ़ेगा। ठीक है जी, और फिर सबसे कम परसेंटेज एस करेक्टर यहाँ बढ़ता हुआ नजर आएगा। और bond angle is directly proportional to percentage S character, जितना परसेंटेज करेक्टर ज़्यादा उतना बॉन्ड एंगल ज़्यादा। तो सबसे ज़्यादा बॉन्ड एंगल कौन सा आया? बॉन्ड एंगल का ऑर्डर अगर मैं देखूं थीटा वन थीटा टू में सबसे ज़्यादा थीटा वन, फिर थीटा टू, फिर थीटा थ्री, क्योंकि परसेंटेज एस करेक्टर का भी ऑर्डर यही है। फिर मैं five one five two five three का ऑर्डर निकालना चाह रहा हूँ, तो सिंपल सी बात है, अगर थीटा वन सबसे ज़्यादा बॉन्ड एंगल ओपन होगा तो ये रिपल्शन भी सबसे ज़्यादा लगेगा, फिर उसके बाद ये वाला रिपल्शन, और फिर उसके बाद ये वाला रिपल्शन। यहाँ रिपल्शन ज़्यादा लगेगा तो ये थोड़ा एंगल ज़्यादा दब जाएगा, ये ज़्यादा दब जाएगा, ये थोड़ा कम दबेगा और ये और कम दबेगा। मतलब सबसे ज़्यादा अगर मैं फाइव वन फाइव टू का ऑर्डर निकालूँ, बॉन्ड एंगल फर्स्ट ऑर्डर है, बॉन्ड एंगल सेकंड ऑर्डर है, सबसे ज़्यादा कम फाइव वन हो जाएगा, फिर उसके बाद फाइव टू होगा, फिर उसके बाद फाइव थ्री होगा, क्योंकि ये सबसे कम दब पाएगा, है ना। और अगर मैं इनकी एक्सपेरिमेंटल वैल्यू लिखूँ तो फाइव वन की जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, ये तो डेटा है, इसे हमें याद नहीं करना है, ये होती है one zero one point three degree. Five two की जो वैल्यू आती है वो आती है वन ज़ीरो टू डिग्री, और फाइव थ्री की वैल्यू जो आती है वो होती है one zero two, one zero two point sixty. तो देखो आप बॉन्ड एंगल क्लियरली एकदम सही आ रहा है। ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन, ठीक है जी। तीसरा क्वेश्चन वो ऐसे पूछ सकता है, मान लो वो इस तरीके के एटम देते हैं, यहाँ फ्लोरीन फ्लोरीन, यहाँ क्लोरीन क्लोरीन, ये बॉन्ड एंगल थीटा वन, ये बॉन्ड एंगल थीटा टू, ये बॉन्ड एंगल फाइव वन, ये बॉन्ड एंगल, ये बॉन्ड एंगल फाइव टू। फिर से वही फ्लोरीन, फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी होती है, फोर फोर, क्लोरीन की कितनी होती है, अप्रॉक्स थ्री के समथिंग ही होती है। पॉलिंग इस केस पर देखें तो two point six eight nine, two point six eight nine, तो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी है, फ्लोरीन की। तो यहाँ परसेंटेज एस करेक्टर बहुत ज़्यादा, परसेंटेज पी करेक्टर बहुत ज़्यादा खींच लेगा, चारों हाइब्रिड ऑर्बिटल से ये फ्लोरीन, दोनों फ्लोरीन परसेंटेज पी करेक्टर को अपनी तरफ खींच लेंगे। यहाँ इतना नहीं खींच पाएँगे, थोड़ा कम खींचेंगे। यहाँ बहुत ज़्यादा खींचेंगे परसेंटेज पी करेक्टर, तो यहाँ परसेंटेज पी करेक्टर बहुत कम हो जाएगा, मतलब यहाँ परसेंटेज एस करेक्टर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। यहाँ भी परसेंटेज, यहाँ थोड़ा कम खींचा है तो यहाँ परसेंटेज करेक्टर थोड़ा कम बढ़ेगा। Bond angle is directly proportional to percentage S character, जितना परसेंटेज करेक्टर ज़्यादा बॉन्ड एंगल उतना ज़्यादा। तो कहाँ कौन सा बॉन्ड एंगल ज़्यादा आएगा, theta one, theta one is greater than to theta two, ये बॉन्ड एंगल फर्स्ट का ऑर्डर है, ठीक है। अब बॉन्ड एंगल सेकंड का ऑर्डर देखें तो ये ज़्यादा ओपन होगा तो ये ज़्यादा रिपल्शन लगा के फाइव वन को ज़्यादा दबा देगा, ये कम ओपन होगा तो फाइव टू को कम दबा पाएगा, तो यहाँ फाइव वन कम हो जाएगा और फाइव टू ज़्यादा हो जाएगा। तो ये हमारे बैंड्स रूल पर क्वेश्चन थे। बैंड्स रूल इस तरीके से लगाया जाता है। Okay bye, see.